जय हिंद साथियों, अंत्योदय सिविल सर्विस एकेडमी में आपका स्वागत है। किसी भी व्यक्ति के लिए सिर्फ इंसान होना काफ़ी नहीं होता, बल्कि मानव गरिमा से परिपूर्ण जीवन होना भी आवश्यक है। मानव गरिमा को मुकम्मल करने वाले बुनियादी अधिकारों को मानव अधिकार के रूप में दुनिया भर में मान्यता दी जाती है और आज के इस वीडियो में इन्हीं मानव अधिकारों को हम विस्तृत रूप में जानेंगे। तो आइए चलते हैं इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि की ओर। मानव अधिकारों के संबंध में प्रथम प्रयास वर्ष 1948 में the universal declaration of human rights अर्थात मौलिक अधिकारों के सार्वभौमिक घोषणा पत्र के रूप में देखने को मिला, जब दिसंबर 1948 में 48 देशों के समूहों ने समुचित मानव जाति के मानव अधिकारों की व्याख्या करते हुए एक सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किया, जिसमें माना गया कि इंसान के मानव अधिकार की हर कीमत पर रक्षा होनी चाहिए। और इस चार्टर का विश्व की लगभग 500 भाषाओं में प्रकाशन किया जा चुका है। किसी धार्मिक ग्रंथ के बाद सर्वाधिक भाषाओं में प्रकाशित किया जाने वाला यह दस्तावेज है। संयुक्त राष्ट्र के चार्टर के अनुच्छेद 13 में इसके उद्देश्यों को बताया गया है कि संयुक्त राष्ट्र का यह लक्ष्य है कि वह मानव अधिकारों और मूल स्वतंत्रताओं को बिना किसी जाति, भाषा, लिंग और धर्म विषयक भेदभाव के प्रोत्साहित करे। The universal declaration of human rights के इस चार्टर में 30 प्रमुख अनुच्छेदों में मानवाधिकारों के विस्तृत वर्णन किए गए हैं। आइए हम जानते हैं कुछ प्रमुख अधिकारों को। अनुच्छेद 7 में विधि के समक्ष समानता का वर्णन किया गया है, अर्थात सभी के लिए समान न्याय की व्यवस्था की गई है। इसी के अनुच्छेद 9 में व्यक्ति की स्वतंत्रता व सुरक्षा के अधिकार का वर्णन किया गया है। अनुच्छेद 12 में निजता के अधिकार अर्थात गरिमामय जीवन जीने के अधिकार का वर्णन किया गया है। आप जान ही गए होंगे कि कुछ वर्ष पहले भारत में आए राइट टू प्राइवेसी अर्थात निजता के अधिकार का आधार भी मानव अधिकार ही है। अनुच्छेद 17 में व्यक्ति को संपत्ति का अधिकार प्रदान किया गया है तथा अनुच्छेद 18 में धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार प्रदान किया गया है। इसके अंतर्गत कोई भी व्यक्ति अपनी आस्था के अनुरूप किसी भी धर्म को मानने व उसकी उपासना का अधिकारी होगा। लेकिन इन सभी अधिकारों के बावजूद शीत युद्ध में बड़े पैमाने पर मानवाधिकारों के उल्लंघन का देखने को मिला।
इसी को देखते हुए वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में वियना घोषणा और प्रोग्राम ऑफ एक्शन स्वीकार किया गया। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे के दिसंबर माह में यूएन ने मानवाधिकारों के प्रति जिम्मेदारी सुनिश्चित करने के लिए मानवाधिकार उच्चायुक्त के पद का भी गठन किया और इसी वर्ष भारत में भी मानवाधिकार आयोग का गठन किया गया और मानवाधिकारों के इसी दस्तावेज को और अधिक सुदृढ़ बनाने के लिए वर्ष 2006 में मानवाधिकार परिषद का गठन किया गया। यह परिषद आज विश्व में मानवाधिकारों की सुरक्षा और संरक्षण की दिशा में कार्य करने वाली सर्वोच्च संस्था है। इसका मुख्यालय जेनेवा, स्विट्जरलैंड में स्थित है। इसका उद्देश्य मानवाधिकारों को प्रोत्साहित करना तथा इस दिशा में काम करना है। इसके सदस्यों की संख्या सैंतालीस है, जो विश्व के पांच बड़े समूहों में बटे हैं और विभिन्न क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करते हैं। इनका कार्यकाल तीन वर्ष निर्धारित किया गया है। आइए अब हम जानते हैं कि यह मानवाधिकार परिषद क्या कार्य करता है। इसका प्रमुख कार्य मानवाधिकारों के उल्लंघन की स्थिति में जांच करना और उल्लंघन होने पर इसकी मॉनिटरिंग करना, साथ ही साथ मानवाधिकारों को और अधिक प्रभावी बनाने के लिए सलाह देना और इसकी रिपोर्टों को सार्वजनिक करना है तथा मानवाधिकारों के उल्लंघन होने वाले देशों में विशेष प्रतिनिधि और कार्य समूह को भेजना, जो बुलाए जाने पर जांच करते हैं और उस देश के आयोगों से इस विषय पर चर्चा करते हैं। साथ ही साथ उस देश के न्यायालय, सिविल सोसाइटी आदि को भी सलाह देते हैं कि किस प्रकार मानवाधिकारों को और अधिक प्रभावी बनाया जाए और साथ ही इस संबंध में ट्रेनिंग भी प्रदान करते हैं। आइए हम जानते हैं मानवाधिकार परिषद की कुछ उपलब्धियों को। दुनिया भर में व्यापक रूप से और महत्वपूर्ण मानवाधिकारों के संबंध में इस संस्था ने कार्य किए हैं। इसकी पहल से दुनिया भर में युद्ध झेल रहे नागरिकों और विस्थापितों के कल्याण के लिए बड़े कार्यक्रम चलाए जाते हैं। वैश्विक शांति की स्थापना में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है। आइए अब हम जानते हैं sdg अर्थात सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल और मानवाधिकारों के मध्य संबंध को। वर्ष 2015 में विश्व के एक सौ तिरानवे देशों ने भविष्य में अंतर्राष्ट्रीय विकास को ध्यान में रखकर सत्रह लक्ष्य निर्धारित किए। इन लक्ष्यों को निर्धारित करने का सबसे बड़ा कारण मानवाधिकारों को ही माना जाता है।
इन प्रमुख लक्ष्यों की बात की जाए तो पहला लक्ष्य देखते हैं, पूरे विश्व में गरीबी के सभी रूपों की समाप्ति करना है। दूसरे और तीसरे लक्ष्य की बात की जाए तो भूख की समाप्ति और अच्छे स्वास्थ्य के लिए बेहतर पोषण उपलब्ध कराना है। इसे ऐसे उदाहरण से समझें कि माता एवं शिशु को उसके स्वास्थ्य के लिए आवश्यक पोषण मिलना उनका मानव अधिकार है। इसी उद्देश्य से हमारी सरकारें विभिन्न पोषण कार्यक्रमों का संचालन करती हैं, जैसे गर्भवती महिलाओं को अस्पतालों में औषधि युक्त लड्डू प्रदान किए जाते हैं, साथ ही साथ मिड डे मील कार्यक्रम आदि। पांचवा लक्ष्य की बात करें तो लैंगिक समानता प्राप्त करने के लिए महिलाओं और लड़कियों के लिए कई कार्यक्रम चलाए जाते हैं। लक्ष्य क्रमांक छह की बात की जाए तो सभी के लिए स्वच्छता व पानी का प्रबंधन की उपलब्धता सुनिश्चित करना यह एक प्रमुख लक्ष्य है। यह लक्ष्य होने के साथ साथ मानव का एक अधिकार भी है। इस प्रकार हम देखते हैं कि समावेशी विकास लक्ष्यों के 90% से अधिक प्रावधान मानव अधिकारों से ही संबंध रखते हैं और ये एक दूसरे के समानुपाती हैं। अर्थात जैसे जैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की प्रगति होगी, मानवाधिकारों की भी प्रगति होगी। आइए हम जानते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को। Universal declaration of human rights की याद में हर वर्ष 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसी मानवाधिकार दिवस की इकहत्तरवीं वर्षगांठ वर्ष 2019 में मनाई गई, जिसका लक्ष्य youth standing up for the human rights रखा गया, अर्थात युवाओं को जागृत करना कि वे किस प्रकार मानवाधिकारों की प्राप्ति और उनके क्रियान्वयन के क्षेत्र में आगे आए रहा है। आइए हम निष्कर्ष की ओर बढ़ते हैं। हम देखते हैं कि आज संपूर्ण विश्व मानवाधिकारों के उल्लंघन को रोकने के लिए कार्य कर रहा है, लेकिन यह प्रयास समुद्र में पानी की एक बाल्टी के समान दिखते हैं। दासता का अंत, महिलाओं को मतदान का अधिकार, कुछ देशों में मृत्युदंड का अंत और दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद का उन्मूलन मानवाधिकारों के कारण ही संभव हो सका है। इस प्रकार पिछले कुछ वर्षों में मानवाधिकारों के क्षेत्र में सकारात्मक परिणाम मिले हैं, किंतु कई बड़े कार्य करना अभी भी बाकी हैं। आइए चलते हैं इस वीडियो के अंत की ओर।
इस वीडियो में हमने मानवाधिकारों को विस्तार से जाना। आगे के वीडियो में हम भारत में मानवाधिकार के क्षेत्र में कार्य करने वाली संस्था राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को जानेंगे। जानेंगे कि क्या रहा है भारतीय राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का इतिहास, साथ ही साथ इसके कार्य, शक्तियाँ, आयोग की सीमाएँ, सदस्य और इसके बेहतर के लिए क्या उपाय प्रदान किए जा सकते हैं, इसकी भी चर्चा करेंगे अगले वीडियो में। इस वीडियो की पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर अवश्य करें तथा हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। धन्यवाद।